Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कैंडल वैक्स रीडिंग और आज के रीडिंग में हम देखेंगे कि आपके पर्सन का फाइनल डिसीजन क्या होगा और कितना दिन में वो डिसीजन लेने वाले हैं। So let's see, let's find out guys. तो ये डेफिनेटली Timeless रीडिंग है, जेंडर न्यूट्रल रीडिंग है, मेल फीमेल सभी लोगों के लिए। और मैं बार बार बोल रही हूँ ये रीडिंग एक जनरल prediction है, तो हो सकता है कि रेजोनेट करे, हो सकता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन ना करे, तो जो कर रहा होगा प्लीज़ ले लेना, बाकी को जाने देना। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और Instagram में फॉलो करें। Instagram का जो आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। So let's see, let's find out कि उनके मन में क्या चल रहा है और वो चाहते क्या है और उनका फाइनल डिसीजन, आखिरी फैसला क्या होने वाला है। ऑल राइट, सो आप अगर नो कांटेक्ट में हो, अगर अगर आपका सिचुएशन इस तरह से है कि सेपरेटेड हो, बहुत ज़्यादा मनमुटाव हुए है, हस्बैंड वाइफ हो, तभी भी आप इसको देख सकते हो। All right, so let's see. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके पर्सन फ़िलहाल क्या सोच रहे हैं और उनका आखिरी फैसला क्या होगा। सो लेट्स सी। हम्म, आपके पर्सन लियो हो सकते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस है लियो का, या सन उनके चार्ट पे, मतलब सूरज देवता उनके चार्ट पे, एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो सकते हैं। ओके, ऑल राइट, ये पर्सन जो फ़िलहाल मुझे दिख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा, पहली दफ़ा में जो मुझे दिख रहा है वो है आ, जिस तरह से टू ऑफ स्वर्ड्स का एनर्जी है, कंफ्यूजिंग डेफिनेटली है, कंफ्यूजन है उनके माइंड पे, दस हज़ार सवाल चल रहे हैं, ठीक है, और उनका जवाब उनको बिल्कुल चाहिए जो नहीं मिल रहा है। यहाँ पे देखो एक, यहाँ पे से फॉर्मेशन हो रहा है एक एरो का। इस पर्सन का बिल्कुल टारगेट आप ही हो, ठीक है, लक्ष्य आप ही के तरफ है, फैसला आप ही के लिए ही वो करना चाहते हैं। आप हो तो ये पर्सन है, वरना ये पर्सन का वजूद ही नहीं है। इस तरह से ये महसूस करते हैं। जिस तरह से मुझे यहाँ पे एनर्जी फील हो रहा है, इट मे बी पॉसिबल कि यहाँ पे देखो इनको ना मुझे लग रहा है कि एक, एक घूंघट वाली यहाँ पे औरत है, तो मुझे जिस तरह से लग रहा है ना, आई डू फील लाइक कि यहाँ पे हो सकता है कि इस पर्सन का किसी के साथ रिलेशनशिप हो या इनके मॉम हो, यहाँ पे घूंघट वाली औरत आ रहा है। देखो, you can see it.
तो हो सकता है कि ये एक थर्ड पार्टी रिलेशनशिप है। It is possible that it is third party relationship. यहाँ पे कुछ अलग सा ही यहाँ पे देखो थ्री लीफ क्लोवर यहाँ पे बन रहा है, कुछ अजीब अजीब सिंबल्स यहाँ पे बन रहे हैं। And three leaf clover is also very lucky. ये पर्सन फैसला आप ही के तरफ ये करना चाहते हैं, ओके। एंड डेफिनेटली जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ओके, बहुत ही जल्द हो सकता है this is like the three of swords energy. यहाँ पे इन्होंने आपको बहुत ज़्यादा चोट पहुँचाया है, बहुत ज़्यादा आपके सेंटिमेंट्स को हर्ट किया है, जो उनको नहीं बोलना चाहिए था इन्होंने वो बोल डाला। यहाँ पे वन आ रहा है, सो हो सकता है कि within one week one month ये आपके लिए फैसला ले। यहाँ पे मुझे लग रहा है आ, कोई फेमिनिन एनर्जी स्ट्रांगली तो मुझे दिखा ही था, अभी मुझे इस तरह से भी लग रहा है ये पर्सन देखो अभी भी सवालों जवाब में उनको जवाब चाहिए, अभी आपसे चाहिए हो या इनको यूनिवर्स से चाहिए हो, ये इनके ऊपर है, राइट। अभी ये मुझे इस तरह से दिख रहा है, इनको इस तरह से लगा कि वो आपको क्यों छोड़ के गए, ठीक है, उनको आपको छोड़ के नहीं जाना चाहिए था, आपने शायद बहुत आगे बढ़ चुके हो। ये ल-, इनको लग रहा है कि आपको तो ये बुलाना चाहते हैं अपने पास, लेकिन क्या वो सही फैसला ले पाएँगे, मतलब से क्या वो फैसला ले पाएँगे, और अगर उन्होंने फैसला लिया क्या आप उनको, ठीक है, जिस तरह से उन्होंने आपके साथ बिहेवियर किया है, क्या आप उन्हीं के साथ वैसा ही बिहेवियर रिपीट करोगे? उनको थोड़ा सा शक है, okay, all right, okay. Aquarius, Gemini, Libra हो सकता है आपके पर्सन, या कैप्रिकॉर्न हो सकते हैं, एरीज, लियो, सजिटेरियस भी हो सकता है, ओके। कैप्रिकॉर्न का स्ट्रॉन्ग चांसेस है यहाँ पे, ऑल राइट। मुझे जिस तरह से यहाँ पे लग रहा है कि आपके पर्सन हो सकता है कि ऑलरेडी मैरिड हो, उनके ऑलरेडी बच्चे हो, सब लोगों के लिए नहीं जो उन्होंने आपसे छुपाया हो, बट वो उस रिलेशनशिप में बिल्कुल खुश नहीं है। I do feel a matured man. अगर आप, आ, मेल के लिए देख रहे हो तो पर्सन काफ़ी ज़्यादा मैच्योर्ड है, ठीक है। और फैसला ये बिल्कुल इस तरह से इंसान नहीं है कि ये फैसला नहीं कर सकते, ये जानबूझ के ये पर्सन डिले कर रहे हैं चीज़ को। एक कैट का फ-, पिक्चर यहाँ पे आ रहा है, इमेज यहाँ पे बन रहा है। काफ़ी ज़्यादा क्यूरियसिटी है ये इनको आपके बारे में, आप क्या कर रहे हो, कौन सा टाइम में क्या करना है आपको, आप क्या जा रहे हो, शायद ये ट्रैक भी करते हैं, ठीक है। और लक्ष्य जिस तरह से मैंने आपको बताया, ऑब्जर्वेशन बहुत ज़्यादा है। एंड डेफिनेटली कभी-कभी इनको लगता है कि ये बिल्कुल अकेले रहे रूम में, इनको कुछ नहीं चाहिए, बट फिर से ये क्या करते हैं ना, आपके जो मतलब आपकी जो ऑरा है या आपके जो मतलब जिस तरह से बोलते हैं ना कि आपके पॉजिटिव साइड इनको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है कि इनको लगता है कि आपके जैसा कोई नहीं होगा। अगर इनको मिल भी जाए ज़िंदगी में कोई दूसरा, पर आपके जैसा बिल्कुल इनको प्यार कोई नहीं करेंगे, ठीक है। और मतलब जिस तरह से आप बिना स्वार्थ के, जिस तरह से बोला जाता है कि स्वार्थी इंसान आप बिल्कुल नहीं थे, अनकंडीशनल प्यार आपने इन्हें को किया, आपने लॉजिकली नहीं सोचा, आपने अपना दिमाग नहीं लगाया, ब्रेन का यूज़ आपने नहीं किया, आपने सिर्फ अपने दिल की आवाज़ सुना, ठीक है। आपने उनको बेइंतहा मोहब्बत किया, आप इनके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार थे, इनके लिए आपने अपने लाइफस्टाइल को भी परिवर्तन किया। कुछ लोग यहाँ तक भी जा चुके थे कि इन्होंने जो जो बोला है, ठीक है, आप आप जानते हो जो जो उन्होंने बोला है आपने वो वो किया है, चाहे आपकी इच्छा थी या नहीं था, ठीक है। Whether you had done it for that, for the sake of that person, okay, and you did not want to do it, but you are also compelled to do it, क्योंकि आपको ये रिश्ता बचाना था, ठीक है। You wanted to save the relationship at any cost, okay. जिस वक्त इस रीडिंग को आप देख रहे होंगे, हो सकता है कि उस दिन मे बी हाफ, मतलब it can be like that, हो सकता है कि बारह बजे के बाद देखो, आप खुद रात के समय पे देख रहे होंगे, या हो सकता है पाँच बजे पाँच बजे हो सकता है उस वक्त। ओके, आई डू फील ये पर्सन सोच रहे हैं, आपको इमेजिन कर रहे हैं, एक ही बिस्तर है और आप दोनों एक साथ सो रहे हो। That person is imagining like, ठीक है। कुछ लोगों के लिए ये पर्सन बिल्कुल कंफ्यूजन पे है और ये कुछ फैसला नहीं कर पा रहे हैं, और कुछ लोगों के लिए ये पर्सन ऑलरेडी डिटरमाइंड है कि आपके तरफ वो डेफिनेटली जस्टिस देंगे, लेकिन ये सोच समझ के देने वाले इंसान। जिस तरह से आप लॉजिकली नहीं सोचते हो, उतना ज़्यादा शाना है ये इंसान, उतना ज़्यादा लॉजिकली अपना ब्रेन लगा के सोचते हैं, क्योंकि इनको हो सकता है कि पास्ट वाला रिलेशनशिप इनको इस तरह से हुआ कि टेम्पटेशन था बहुत ज़्यादा, या कोई औरत थी या कोई था जिन्होंने इनका पैसा सब कुछ ले लिया, इनको हो सकता है कि कंगाल बना दिया हो, इन, इनसे सब कुछ छीन लिया, फिर बाद में उन्होंने अपना स्वार्थ देखा और भाग गए, चाहे वो वो मैरिज में हो, चाहे वो उनका रिलेशनशिप हो, कुछ भी हो सकता है, इनके परिवार हो, कुछ भी हो सकता है। काफ़ी स्वार्थी हो सकता है इनके परिवार वाले, ठीक है। हो सकता है कि उन्होंने आ, उनका जो है ना प्रोवोक किया था कि नहीं आप इस लड़का या लड़की से आप बिल्कुल शादी नहीं कर सकते या रिलेशनशिप में नहीं है, शायद ये चीज़ आपको उन्होंने बताया ही नहीं, समझ में आ रहा है? ओके। बार बार इस पर्सन का फेस देखो, हो सकता है कि आप इनके फेस बार बार देखो अपने ड्रीम्स में, या हो सकता है आपकी तस्वीर ये पर्सन काफ़ी बार टर्न करते हो, ठीक है। हो सकता है कि इस, अभी तो क्या है, it's, uh, we have all the mobiles, right, तो स्वाइप करते रहते हैं इस तरह से। किसी ने चेंज किया है प्रोफाइल पिक्चर एंड डेफिनेटली ये पर्सन उसको देख के फिर जेलस फील कर रहे हैं। आप कुछ भी कर रहे हो तो इनको जेलस ही हो रहा है क्योंकि आप इनके साथ नहीं हो। यहाँ पे स्टार आ रहा है तो डेस्टाइन, कुछ लोगों के लिए पर्सन डेस्टाइन कनेक्शन है ऑलरेडी, ठीक है, ये आपके किस्मत में लिखे गए हैं। कैंसर साइन हो सकता है। आई डू फाइंड भूल भुलैया यहाँ पे, मतलब उनको ना, मतलब कुछ सिचुएशन में बिल्कुल फंस चुके और उनको एग्जिट का रास्ता नहीं मिल रहा है। इट्स लाइक इंग्लिश में उसको बोला जाता है maze, M A C, maze. Okay, काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट है ये पर्सन, इस तरह से नहीं है। हम्म, बार बार गन्स दिख रहा है मुझे। हो सकता है ये पर्सन आर्मी मिलिट्री में हो या अपने पास प्राइवेटली गन्स रखते हो, क्योंकि ये पर्सन हो सकता है काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्रोफाइल के हो। ओके, इनके घर में हो सकता है कि, अ, फिश टैंक हो या हो सकता है एक्वेरियम हो या हो सकता है ओके कुआँ हो, वाटर बॉडी है इनके घर के आसपास। जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे ना, आपको कुछ हो सकता है कि सॉन्ग्स का याद आ जाए या आपको अ-, अजीब सा कुछ सेंसेशन हो इस रीडिंग को देखते वक्त। आप खुद इस रीडिंग को देखते देखते ना उस पर्सन का याद कर रहे होंगे बहुत ट्रिमेंडसली, और डेफिनेटली आप चाहोगे कि सब कुछ भुला के उस पर्सन के साथ शुरू करना। कुछ लोग इतना गुस्से में हो कि इनको आपको लग रहा है यहाँ पे क्रॉस साइन आ चुका है जीसस का, the holy, uh, Trinity sign has come definitely. Okay, ये पर्सन दूसरे ही ख्यालात के हैं मुझे लग रहा है। उनका जो कल्चर है, हो सकता है कि थिंकिंग सिस्टम है, ओपिनियन है, आपसे डिफरेंट था, कुछ बात थी, शायद वो कुछ फॉर्मल बात ही था, ठीक है, लेकिन उन्होंने बहुत ज़्यादा सीरियसली ले लिया या उनको इस रिलेशनशिप में कुछ मज़ा नहीं आया, ठीक है, बाद में उनको लगा कि मैंने क्या कर दिया। मतलब ये इंसान जिस तरह से है ना, पहले अपना सोचते हैं उसके बाद किसी और का सोचते होंगे। ओके, ऑल राइट। शनि आपके हो सकता है चार्ट में काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए विलम्ब हो रहा है बहुत ज़्यादा, ठीक है। ओके, ये पर्सन का एनर्जी जिस तरह से मुझे लग रहा है ना, जैसे बच्चे इस तरह से क्रॉल करके आते हैं ना अपने मम्मा के पास, तो वो भी इस तरह से आना चाहते हैं आपके पास। चाहते हैं कि आप उनको पैम्पर करो, आप उनको प्यार करो, सब कुछ भूल जाओ और रिटर्न आओ उनके लाइफ में। अब देखते हैं ये पर्सन कब तक डिसीजन लेने वाले हैं। Okay, I letter, L letter, V letter, S letter, K letter is important. ओहो भाई, अभी भी छुपा रहे हैं अपना दिल का बातें। बहुत ज़्यादा कश्मकश में है ये इंसान। इनर कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है इनके अंदर ना। इनके भाई बहन हो सकता है, एक बहन हो तो हो ही सकता है, अगर नहीं है तो कज़न सिस्टर को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, सिस्टर्स को या उनके बच्चे को काफ़ी ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं भाई। बाप रे बाप, उनके बातों को मानते हैं काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि इनके लिए फैमिली काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। ओके, ये पर्सन देखो, जब भी मैंने आपको बताया कि देखो सोते हुए रहे हैं, ओके, आपकी चिंता करते करते सो भी जाते हैं कभी कभी, फिर उठ, उठ के उनको गुस्सा आ जाता है कि आप क्यों नहीं हो आसपास, आप उनको क्यों केयर नहीं कर रहे हो। हो सकता है आपको, इन्होंने आपको भी बताया होगा, मतलब रिलेशनशिप रखने में, मतलब कमिटमेंट देने में इतना प्रॉब्लम्स, फिर भी इन्होंने आपको बताया होगा कि मैं जो करने वाला हूँ या मैं जो करने वाली हूँ वो सही है, आप मेरा केयर करते जाओ सिर्फ। ओके, देखते हैं कब तक ये एक्शन ले सकते हैं इंसान, कब तक डिसीजन ले सकते हैं। Universe, spirit guides, angels, please guide me in the right direction. कब तक ले सकते हैं? हम्म, within four to seven weeks, within four to seven weeks, ठीक है, या फोर टू सेवन डेज या फोर टू सेवन मंथ्स हो सकता है। Okay, it may be possible, it may not be possible for some of you, because this is a general prediction, it's not a personal prediction. Okay, तो चलो देख लेते हैं कि यूनिवर्स आपको क्या बोल रहे हैं इस कनेक्शन के लिए, क्या वो सही है, आपको क्या करना है, देख लेते हैं। So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनको क्या करने चाहिए, उनके लिए क्या मैसेज है, प्लीज़ बताएँ universe. Not the right time, देखो अभी समय सही नहीं है इसलिए नहीं हो रहा है, वेट, आपको वेट करने चाहिए। So it's not the right time and you need to wait. अगर आप कर सकते हो तो करो। Can you see it? I hope you can see it. Not the right time and you have to wait. Okay, ओके, दो आना चाहता है। रिकवरी इस रिलेशनशिप का रिकवरी हो जाएगा। सिर्फ आपको ट्रस्ट रखना है। तो यूनिवर्स बोल रहे हैं इस देखो यहाँ पे बॉटम ऑफ द डेक भी क्या है खुद देख लो। रिकंसिडर, आप रिकंसिडर कर सकते हो, इस इंसान को माफ़ कर सकते हो आप, इन्होंने जो भी किया ट्रस्ट रखो उस यूनिवर्स के ऊपर, सब कुछ अच्छा होगा, रिकवरी हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा रिकवरी, सब कुछ हील हो जाएगा, don't worry. So this is all about today's, uh, reading guys, and I hope you like it. If you like, please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching DIVINITY TAROT 6, where truth always exposes darkness. And thank you all and love you all.